साहित्य निदि में प्रस्तुत है हिंदी साहित्य के आधार इस्तंभ माने जाने वाले लेखिकों में से एक भीश में साहनी जी की लिखी हुई कहानी चीफ की दावत तो शुरू करते हैं कहानी आज मिस्टर शामनाद के घर चीफ की दावत थी शामनाद और उनकी धर्म पतनी को पसीना पोचने की फुरसत न थी पतनी ड्रिसिंग आउन पहने उलजी हुए बालों का जूडा बनाए मूपर फैली हुई सुर्खी और पाउडर को मले और मिस्टर शामनाद सिग्रेट पर सिग्रेट फूंकते हुए चीजों की फेरिस्ट हात में थामे एक कमरे से दूसरे कमरे में आ जा रहे थी आके पांच बच्ते बच्ते तैयारे मुकमल होने लगी कुर्सियां मेज तिपाईयां नैपकेन पूल सब बरामदे में पहुँच गए ड्रिंक का इंतिजाम बैठक में कर दिया गया अब घर का फालतू सामान अलमारियों के पीछे और पलंगों के नीचे छिपाया जाने लगा तबी शामनाद के सामने सहसा एक अरचंग खड़ी हो गई माका क्या होगा इस बात के और ना उनका और ना उनकी कुशल ग्रणी का ध्यान गया था मिस्टर शामनाद श्रीमती के और घुम कर अंग्रेजी में बोले माका क्या होगा श्रीमती काम करते करते ठैर रही और थोड़ी देर तक सोचने के बाद बोले इन्हें पिछवारे इनकी सहली के घर भेज़ दो, रात भर बेशक वहीं रहें, कल आ जाएं शामना सिग्रेट मुह में रखे, सिकुडी आँखों से श्रीमती के चेहरे के और देखते हुए पल भर सोचते रहे फिर सिर हिला कर बोले, नहीं, मैं नहीं चाहता कि उस बुड़िया का आना जाना यहां फिर सिर शुरू हो पहले ही बड़ी मुश्किल से बंद किया था, मा से कहें कि जल्दी खाना खा के शाम कोई अपनी कूर्शी में चली जाएं मेमान कहीं आट बजे आएंगे, इससे पहले ही अपने काम से निबट ले, सुझाओ ठीक था, दोनों को पसंद आया मगर फिर सहसा श्रीमती बोल उठी, जो वो सो गई और नीन में खराटे लेने लगी, तो साथ ही तो बरामदा है जहां लोग खाना खाएंगे, तो इन्हें कह देंगे कि अंदर से दर्वाजा बंद कर ले, मैं बाहर से ताला लगा दूँगा, या मा को कह देता हूं कि अंदर जाकर सोई नहीं, बैठी रहे, और क्या, और जो सो गई तो, डिनर का क्या मालों कब त दी, वा, तुम मा और बेटे की बातों में मैं क्यों बुरी बनू, तुम जानो और हो जाने, मिस्टर शामनात चुप रहे, ये मौका बहस का न था, समस्या का हल ढूरने का था, उन्होंने घूम कर मा की कोट्री की और देखा, कोट्री का तरवाजा बरामदे में खुलता थ बरामते की और देखते हुए जट से बोले, मैंने सोच लिया है, और उनी कद्मों से मा की कोट्री के बाहर जा खड़े हुए, मा दीवार के साथ एक चौकी पर बैठी, डुपट्टे में मूँ से लपेटे माला जप रही थी, सुबह से तयारी होती देखते हुए मा का दिल और बेटे को देखते हुए कहा, आज मुझे खाना नहीं खाना है बेटा, तुम तो जानते हो, मास मचली बने तो मैं कुछ नहीं खाती, जैसे भी हो अपने काम से जल्दी ने बढ़ जाना, अच्छा बेटा, और मां हम लोग पहले बैठक में बैठेंगे, उतनी देर तु तुम गुसल खाने के रास्ते बैठक में चली जाना, मां अवाग बेटे का चेहरा देखने लगी, फिर दीरे से बोली, अच्छा बेटा, और मां आज जल्दी सो नहीं जाना, तुमारे खराटों की आवाज दूर तक आती है, मां लज्जे सी आवाज में बोली, क्या करूं अचानक उधर आ निकला तो, आट-दस मिमान होंगे, देशी अफसर उनकी इस्त्रियां होंगी, कोई भी गुसल खाने की तरफ जा सकता है, क्षोब और क्रोध में वो जुझलाने लगे, एक कुरसी को उठा कर बरामदे में कोट्री के बाहर रखते हुए बोले, आओ मां, इस पर जड़ा बैठो तो, मां माला संभालती, पल्ला ठीक करती उठी, और धीरे से कुरसी पर आकर बैठ गई, यू नहीं मां, टांगे उपर चढ़ा कर नहीं बैठते, ये खाट नहीं है, मां ने टांगे नीचे उतार ली, और खुदा के वास्ते नंगे पाउं नहीं ग मिस्टर शामनात सिगरेट मुँ में रखे, फिर अदखुली आँखों से मां की उड़ देखने लगे, और मां के कपनों की सोचने लगे, शामनात हर बात में तर्टीब चाहते थे, घर का सब संचालन उनकी अपने हाथ में था, खूटियां कमरों में कहां लगाई जाएं, श्रीमती जी कौन सी साड़ी पहने, मेज किस साइज की हो, शामनात को चिंता थी कि अगर चीफ का साक्षात मां से हो गया, तो कई लज्जित नहीं होना पड़े, मां को सिर से पाउं तत देखते हुए बोले, तुम सफेद कमीज और सफेद सलवार पहन लो मां, पहन के आओ तो जरा देखूं, मां धीरे से उठी और अपनी कोटरी में कपड़े पहनने चली गई, ये मां का जमेला ही रहेगा, उन्होंने फिर अंग्रेजी में अपनी स्तरी से कहा, कोई धंकी बात हो, तो भी कोई कहे, अगर कहीं कोई उल्टी सीधी बात हो गई, चीफ को बुरा ल सिर के आधे जड़े हुए बाल पल्ले की ओट में छिप पाए थे, पहले से कुछ ही कम को रूप नजर आ रही थी, चलो ठीक है, कोई चूडियां उन्या हों, तो वो भी पहन लो, कोई हर्ज नहीं, चूडियां कहां से लाओं बेटा, तुम तो जानते हो, सब जेवर तुम बन कर ही आया हूँ, निराल अंडूरा तो नहीं लोटाया, जितना दिया था उससे दुगना ले लेना, मेरी जीब जल जाये बेटा, तुम से जेवर लोंगी, मेरे मूँ से यूँ ही निकल गया, जो होते तो लाग बार पहनती, साड़े पांच बच चुके थे, अभी मिस् से निकलें और कोई बात पूछें, तो ठीक तरह से बात का जवाब देना, मैं न पढ़ी न लिखी बेटा, मैं क्या बात करूँगी, तुम कह देना मा अनपढ़ है, कुछ जानती समझती नहीं, वो नहीं पूछेगा, साद बचते बचते मा का दिल धक धक करने लगा, अग मांका जी चाहा कि चुपचा पिछवाडे, विद्वा सहली के घर चली जाए, मगर बेटे के हुकम को कैसे टाल सकती थी, चुपचा कुरसी पर टांगे लटकाए वहीं बैठी रही, एक काम्याब पार्टी वो है, जिसमें ड्रिंक काम्याबी से चल जाए, शामनात की पार् पसंद आये थे, सोहा कफर का डिजाइन पसंद आया था, कम्रे की सजावर पसंद आई थी, इससे बढ़कर क्या चाहिए, साहब तो ड्रिंक के दूसरे दोर में चुटकलो और कहानियों पर लग गए थे, दफ्तर में जितना रॉब रखते थे, यहाँ पर उतने ही दोस्त परवर हो रहे थे, और उनकी इस्तरी काला गाउन पहने, गले में सफेद मोतियों का हार, सेंट और पाउडर की महक से ओत प्रोत, कमरे में बैठी सभी देसी इस्तरीयों की आराधना का केंदर बनी हुई थी, बाद बाद पर हस्ती, बाद बाद पर सिरह लाती, और शामनात लोग अपने अपने गिलासों में से आखरी घूट पी कर खाना काने के लिए उठे और बैठक से बाहर निकले, आगे आगे शामनात रास्ता दिखाते हुए, पीछे चीफ और दूसरे मेमान, बरामदे में पहुंसते ही शामनात सहसा ठिटक गए, जो दरश्य उन्होंने द और पाएं से दाएं जूल रहा था, और मुझे लगातार गहरे खर्राटों की आवाजे आ रही थी, जब सिर कुछ देर के लिए टेड़ा होकर एक तरफ को थम जाता, तो खर्राटे और भी गहरे हो उठते, और फिर जब जटके से निम तूटती, तो सिर फिर दाएं से बा और उन्हें कोट्षी में ढखेल दें, मगर ऐसा करना संभव न था, चीफ और बाकी मेमान पास खड़े थे, मा को देखते ही देसी अफसरों के कुछ इस्तरियां हस दी, कि इतने में चीफ ने धीरे से का, पूर डियर, मा हर बड़ा के उट बैठी, सामने खड़े इतने लो मिया थर-थर कापने लगे, मा तुम जाके सोजाओ, तुम क्यों इतनी देर तक जा गरही थी, और खिसियाई हुई नजरों से शामनात चीफ के मूँ की तरफ देखने लगे, चीफ के चेहरे पर मस्कुराट थी, वो वहीं खड़े-खड़े बोले, नमस्ते, माने जिजगत अपने में सिमठते हुए दोनों हाथ जोडे, बगर एक हाथ दुपटे के अंदर माला को पकड़े हुई था, दूसरा बाहर, ठीक तरह से नमस्ते भी नहीं कर पाई, शामनात इस पर भी खिंड हो उठे, इतने में चीफ ने अपना दाया हाथ, हाथ मिलाने के लिए मा के आ उठे, देसी अफसरों की इस्तरियां खिल खिला कर हस पनी, यू नहीं मा, तुम तो जानती हो, दाया हाथ मिलाया जाता है, दाया हाथ मिलाओ, मगर तब तक चीफ मा का बाया हाथी बार बार हिला कर कह रहे थे, हाउ डू यू डू, कहो मा, मैं ठीक हूँ, खैरियस से हूँ मा कुछ बढ़ बढ़ाई, मा कहती हैं मैं ठीक हूँ, कहो मा, हाउ डू यू डू, मा धीरे से सकुच आती हुई बोली, हो डू डू, एक बार पिर कह कहा उठा, वातावरन हलका होने लगा, सहाब ने स्थिती संभाल ली थी, लोग हसने चहकने लगे थे, शामनात के मन का श शराब की बू आ रही थी, शामनात अंग्रेजी में बोले, मेरी मा गाउं की रहने वाली हैं, उमर भर गाउं में रही हैं, इसलिए आप से लजाती हैं, सहाब इस पर खुश नजर आए, बोले, सच, मुझे गाउं के लोग बहुत पसंद हैं, तब तो तुमारी मा गाउं क के गीत और नाच भी जानती होंगी, चीफ खुशी ज़से रिलाते हैं, मा को टक्टकी बांदे देखने लगे, मा, सहाब कहते हैं, कोई गाना सुनाओ, कोई पुराना गीत, तुम्हें तो कितने ही याद होंगे, मा, धीरे से बूली, मैं क्या गाउंगी बेटा, मैंने कब क आया है, वा, मा, मेमान का कहा भी कोई टालता है, सहाब न इतना रीज से कहा है, नहीं काउगी तो सहाब बुरा मानेगे, मैं क्या गाउंगी बेटा, मुझे क्या आता है, वा, कोई बढ़िया टप्पे सुना दो, दो पत्तर अनारा दे, देसी अफसर उनकी स्त्रियों ने इस सुझाओ पर तालिया पीटी, मा कभी दीन दर्शि से बेटे के चेहरे को देखती, कभी पासकड़ी बहु के चेहरे को, इतने में बेटे ने कंबीर आदेश भरे लिहाज में कहा, मा, इसके बाद हाँ या ना का सवाली नहीं उठता था, मा बैट गई और क्षिर, दुर लरस्ती आवाज में पुराना विवा का गीत गाने लगी, हरिया नी माए, हरिया नी भेणे, हरिया ते भागी भरिया है, देसी इस्तरिया खिलकला के हंस उठी, तीन पंक्तियां गाके मा चुपो गई, बरामदा तालियों से गुझ उठा, सहाब तालिया पीटना बंधी न करते थे, शामनात के खीज प्रसनता और गर में बदल उठी थी, मा ने पार्टी में नया रंग भर दिया था, तालिया थमने पर सहाब बोले, पंजाब के गाउं की दस्तकारी क्या है, शामनात खुशी से जूम रहे थे बोले, ओ बहुत कुछ सहाब, मैं आपको एक सेट उ करूंगा, आप उन्हें देख कर खुश होंगे, मगर सहाब ने सिर हिला कर अंग्रेजी में फिर पूछा, नहीं, मैं दुकानों की चीज नहीं मांगता, पंजाबियों के घरों में क्या बनता है, औरतें खुद क्या बनाती हैं, शामनात को सोचते हुए बोले, लड़किया गुडियां बनाती हैं और फुलकारियां बनाती हैं, फुलकारी क्या है, शामनात फुलकारी का मतलब समझाने की असफल चेश्टा करने के बाद मा को बोले, क्यो मा कोई पुरानी फुलकारी घर में है, मा चुपचाप अंदर गई और अपनी पुरानी फुलकारी उठा ला मा बना देंगी क्यों मा साहब को फुलकारी बहुत पसंद है इन्हें ऐसी एक फुलकारी बना दोगी ना मा चुप रही फिर डड़ते ड़ते धीरे से बोली अब मेरी नजर कहा है बेटा बुड़ी आंके क्या देखेंगी मगर मा का वाक के बीच में ही तोड़ते हुए शामन पीचे हो लिए जब मेमान बैट गए और मा पर से सबकी नजरें हट गई तो मा धीरे से कुर्सी पर से उठी और सबकी नजरें बचाती हुई अपनी कोट्री में चली गई मगर कोट्री में बैठने की देर थी कि आखों से चल चल हांसू पहने लगे वो दुपट्टे से बार बार उन्हें पहुचती पर वो बार बार उमड़ा थे जैसे बरसों का बान तोड़ कर उमड़ाए हूँ मा ने बहुतेरा दिल को समझाया हाँ जोड़े भगवान का नाम लिया बेटे के चिराय होने की प्रार्थना की बार बार आँखें बंद की बगर आशू बरसात के पानी की तरह जैसे थमने में ही ना आते थे आदी रात का वक्त होगा मेमान खाना खाकर एक एक करके जा चुकी थे मा दीवार से सटकर बैठी आँखे फाड़े दीवार को देखे जा रही थी गर के वातावरर में तनाव धिला पड़ चुका था मुहले की निस्थ तब्धता शामनात के घर भी चा चुकी थी मा कितनी देर से अपने आपको कोस रही थी कि क्यों उन्हें नहीं दा गई क्यों वो उंगने लगी क्या बेटे ने अभी तक शमा नहीं किया मा उठी और कापते हाथों से दर्वाजा खोन दिया दर्वाजा खुलते ही शामना जूमते हुए आगे बढ़ाए और मा को आलिंगन में भर लिया ओ अम्मी तुमने तो आज रंग ला दिया साहब तुमसे इतना खुश हुआ कि क्या कहूं ओ अम्मी ओ अम्मा मा की छोटी सी काया सिमट कर बेटे के आलिंगन में छिप गई मा की आखों में फिर आसु आ गए उन्हें पोस्ती हुई धीरे से बोली बेटा तुम मुझे हरिद्वार भेजदो मैं कब से कह रही हूं शामनात का जूमना सहसा बंद हो गया और उनकी पेशानी पर फिर तनाओ के बल पढ़ने लगे उनकी बाहें मा के शरीर पर से हटाई क्या कहा मा ये कौन सा राग तुमने फिर छेड़ दिया शामनात का क्रोध बढ़ने लगा था बोलते गए तुम मुझे बदनाम करना चाहती हो ताकि दुनिया कहे कि बेटा मा को अपने पास नहीं रख सकता नहीं बेटा अब तुम अपनी बहु के साथ जैसा मन चाहे रहो मैंने अपना खा पहन लिया अब यहां क्या करूंगी जो थोड़े दिन जिंदगानी के बचे हैं भगवान का नाम लोगी तुम मुझे हरित्वार भेज दो तुम चली जाओगी तो फुलकारी कौन बनाएगा साहब से तुमारे सामने फुलकारी दिने का इकरार किया है मेरी आखें अब नहीं है बेटा जो फुलकारी बना सको तुम कहीं और से बनवालो, बनी बनाई लेलो मा तुम मुझे धोका देके यूँ चली जाओगी मेरा बनता काम बिगाड़ोगी, जानती नहीं सहाब खुश होगा तो मुझे तरक्की मिलेगी मा चुप हो गई, फिर बेटे की मूगी और देखती हुए बुली क्या तेरी तरक्की होगी, क्या सहाब तेरी तरक्की कर देगा क्या उसने कुछ कहा है, कहा नहीं, मगर देखती नहीं कितना खुश हो गया कहता था, जब तेरी मा फुलकारी बनाना शुरू करेंगी तो मैं देखने आऊंगा कि कैसे बनाती हैं जो सहब खुश हो गया तो मुझे इससे बड़ी नौकरी भी मिल सकती है मैं बड़ा अफसर बन सकता हूँ मा के चेरे का रंग बदलने लगा दीरे दीरे उनका जिर्यों बरा मुँ खिलने लगा आँखों में हलकी हलकी जमक आने लगी तो तेरी तरक्की होगी बेटा तरक्की यूँ ही हो जाएगी सहाब को खुश रखूंगा तो कुछ करेगा वरना उसकी खिद्बत करने वाले क्या कम हैं थोड़े हैं तो मैं बना दूँगी बेटा जैसे बन पड़ेगा बना दूँगी और मा दिली दिल में फिर बेटे के उज्वल भविश की कामनाई करने लगी और मिस्टर शामनात अब सोजाओ मा कहते हुए तनिक लड़ खड़ाते हुए अपने कमरे के और घूम गए अभी आप सुन रहे थे बीश में सहानी जी की लिखी हुई उनकी प्रसद कहानी चीफ की दावत